हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू माई चैनल राधी राधे फ्रेंड्स से देखे आज हम जो ड्रेस बनाएंगे अपने लड्डू गोपाल जी के लिए उसको हम तू कलर से बनाएंगे पिंक और ये देखे ब्लो कलर है और आज की ड्रेस हम बनाएंगे करोसिया से 10 नमबर हम आराम से आजाएगी ति दिखे सबसे पहले हम यहां पर एक नोट लगा लेंगे और नैक के लिए चेन यहां पर बना लेंगे चेन आ गई हमारे पास नोट भी लग गई दो बहुत जादा टाइट हम यहां पर चेन नहीं बनानी क्योंकि हमें इस पर फिर फंदे उठाने है हमें दो हो गई तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चोदे, पंदरे पंद्र-चेन हम नहीं ने यहाँ पर बना लिए फिटेन चेन अब देखिए इसको इस तरह से यहाँ पर पकड़ेंगे और एक दो त्रशी दामकी कि थाला लेंगे और जहां से हमने इसको पकड़ाये देखिए यहां से हुक डालकर हम डबल क्रोसिया बना लेंगे देखिए तिरी की चेन होगी ये भी एक डबल क्रोसिया में काउंट होगी और यहाँ पर एक डबल क्रोसिया हो गया दो हो गए तीन चार पांच छेन देखिए इसी तरह से हर एक चेन में एक डबल क्रोसिया बनाते हैं पूरी लाइन कंप्लीट कर लेते हैं टोटल हमारे पास इसमें 16 डबल क्रोसिया हो जाएंगे 16 पंदरा तो हम चेन में से बनाएंगे डबल क्रोसिया और एक ये सुरुआत की जो स्टार्टिंग की तिरी की चेन थी यह भी double crochet में count होगी, तो यहाँ पर 16 double crochet हो जाएंगे, बनाते हैं फिर दिखाते हैं, यह देखें, फर्स्ट रो के बाद हमारे पास यहाँ पर 16 double crochet है, अब second row बना लेते हैं, एक, दो, तीन, तीन chain हमने बना ली, इसी के साथ हम बना लेंगे double crochet, तो यहाँ पर 2 double crochet हो गए, फि देखें, फिर थर्ड chain में 2 double crochet, एक, दो, और फूर्थ chain में भी दो double crochet, एक, दो, चार chain में हमने देखें, दो double crochet बना लें, एक, दो, तीन, चार, अब जो यह फिफ्ट chain है, तेखें, फिप्ट वाली chain में हम 3 double crochet, एक साथ बनाएंगे, एक, दो, और ये 3 तीन डबल क्रोशिया हो गए 5th चैन में फिर देखे चार चैन में हम 2-2 डबल क्रोशिया बनाएंगे 1 2 फिर दूसरी चैन में देखे दो डबल क्रोशिया एक 2 धरड वाले चैन में भी 2 डबल क्रोशिया एक दो और यह फोर्थ वाली चेन है इसमें भी दो डबल क्रोज या एक दो अब देखें यहाँ पर यह फिफ्ट चेन है तो फिफ्ट वाली चेन में हम बनाएंगे तीन डबल क्रोज या एक साथ एक दो और यह तीन अब देखें हमारे पास यहाँ पर जो चेन बची है इनमें हम दो दो डबल क्रोज या बनाएंगे एक चेन दो यह थर्ड चेन यह देखें फोर्थ चेन और यहाँ पर यह फिफ्ट चेन यह देखें फिफ्ट वाली में हमें कैसे बनाना है एक डबल क्रोज यह तो हम यहाँ पर बनाएंगे और एक देखें जो लास्ट वाला है उसको हम जो यह चेन स्टिच है इसके लास्ट वारी चेन में बनाएंगे तो देखें इस तरह से हमने इसके सेकेंड ड्रो कम्प्लीट कर ली है यह देखें टू राउंड कम्प्लीट होने के बाद हमारे पास इसमें टोटल 32 डबल क्रोज यह हैं 32 अब इसमें और डबल क्रोज यह इंक्रीज नहीं करेंगे यहां से इसके हम देखें थर्ड लाइन बना लेंगे थर्ड राउंड है यह देखें अब हर एक चेन में हमें एक एक डबल क्रोज यह बनानी है देखें स्टार्टिंग में तो हमने थिरी की चेन बनाई अब नेक्ट चेन में बनाएंगे डबल क्रोज यह अब देखें हर टेनुए के डबल कुरोश यह बना लगे और इसक थर्ड रॉट हमकंते लेंगे इस तरह से किसको बना लेते हैं फिर दिखाते है कि दीखिए थिर्क रहांद हम दे इसके दीक छाहँ आज और से में यह लांड आजा और पर एक बार दिखा द है यह देखे प्रोपर एक इंच है यह अब इसमें हम इसके आर्म होल बनाएंगे तो देखे इसका फोर्ट रांड बना लेते हैं टोटल हमारे पास इसमें जो डबल क्रोशिया है थर्टी टू है इनको हमें डिवाइड करना है एक तो तीन तीन चेन बना ली तो इस चेन में हम बनाएंगे डेक्ट चेन में बनाएंगे दो डबल क्रोशिया हम यहां पर कांट करेंगे ठीरी की चेन एक डबल क्रोशिया तीन चार और ये पांच यहां पर हमने पांच डबल क्रोसिया बना लिए अब एक चेन बना लेंगे इसे यहां पर देखे जो बाजू हम बनाएंगे उसे आर्म होल जो बनाएंगे इस पर आ जाएगा एक चेन बना लिए से काफी तो देखें यहां पर एक दो तीन चार पांच छे छे चेन हमने स्किप कर दी जो सेवंथ चेन है इसमें डबल क्रोसिया बनाएंगे यह देखे छे चेन हमने इसकी स्किप की है एक, दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, और ये दस दस डबल क्रोसिया हमने यहाँ पर यह बैक साइड के बना लिए अब एक चेन बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे, चेन, इसकिप कर देंगे और जो सेवंथ चेन है इसमें हम बनाएंगे डबल क्रोसिया यह देखिए, ते देखिए अब यहाँ पर फ्रंट साइड के दूसरी साइड के हम डबल क्रोसिया बनाएंगे एक हो गया, दो, तीन, चार, और लास्ट वाला देखिए जो चेन स्टिच हैं इसके लास्ट वाली चेन में, पांच, तीके इस तरह से हमने इसको डिवाइड क पोटल हमारे पास इसमें 20, डबल क्रोसिया है, 20, पांच यहां से, पांच यहां से, और 10 हो गए बैक साइड की, तो देखिए, इसको हमने इतना बना कर कंप्लीट कर लिया है, अब इसमें हम यहां से घेरे के लिए फंदे बढ़ा लेंगे, यह देखिए, चोले के हमने यह आपर एक, दो, तीन, चार, चार राउंड कंप्लीट किये है, अब घेरे के लिए फंदे बढ़ाएंगे, और इसको हम जोइंट करेंगे, एक, दो, तीन, तीन, तीन बना लिए, और सेम जगे हम एक, डबल क्रोसिया और बनाएंगे, तो एक चेन में दो डबल क्रोसिया हो अब हर एक चेन में यहाँ पर दो डबल क्रोसिया हमें बना लेनी है, घेरे के लिए, गेरे का यह फर्स्ट राउंड है, तो हर एक चेन में दो डो डबल क्रोसिया बनाकर इसको हम कंप्लीट कर लेते हैं, यहाँ भी बनाना है, इसको कंप्लीट करने के बाद फिर आपको हम दिखाते हैं, यह देखे, घेरे का हमने फर्स्ट राउंड कंप्लीट कर लिया है, अब इसको जोइंट कर देंगे, यहाँ से, जो यह स्टार्टिंग की तरीकी चेन है, लास्ट वाली चेन के साथ, इस तरह से देखे, अब यह हम इस तरह एक चेन बना लेंगे, तो देखे, फर्स्ट राउंड कंप्लीट हो गया घेरे का, अब यहाँ पर एक, दो, तीन, तीन चेन बना ली और इसी के साथ हमें एक डबल क्रोसिया बना लेंगे, तो यहाँ पर हमारी दो डबल क्रोसिया काउंट हो जाएंगे, फिर न अब इसके बाद बनाएंगे दो, एक और ये दो, फिर एक डबल क्रोसिया, अब देखें यहाँ पर दो डबल क्रोसिया, इस तरह इसका सेकंड राउंड कम्प्लीट कर लेते हैं, एक चेन में एक डबल क्रोसिया बनाना है और एक में हमें दो बनानी है, तो देखें, सेकंड राउंड हमने यहां तक complete कर रही है लास्ट में दो डबल क्रोसिया आए हैं अब देखिए एक चेन स्टिच बची है इसमें हम एक डबल क्रोसिया बनाएंगे और यहां पर हमारे दो हैं यह देखिए तो अब राउंड को यहां पर हम जोइंट कर देंगे इसकी लास्ट वाली जो चेन है यह देखिए यहां पर इस तरह से अब यहां पर एक दो तीन तीन चेन बना लेंगे और सेम जगह देखिए हम एक डबल क्रोसिया बनाएंगे तो ह फिर एक डबल क्रोसिया दो में एक डबल क्रोसिया बनाना है और जो थर्ड वाली चेन है इसमें हम दो बनाएंगे एक दो अब देखिए यहाँ पर एक डबल क्रोशिया फिर एक डबल क्रोशिया दो चेन में एक एक बनाया और जो थर्ड वाली चेन है इसमें हम दो बनाएंगे एक दो इस तरह से इसका थर्ड राउंट बना लेते हैं डबल क्रोशिया इंक्रेज करते हुए दो देखिए दो चेन में दो डबल क्रोशिया और जो थर्ड वाली चेन है इसमें तीन एक और यह दो डबल क्रोशिया तीसरे में दो डबल क्रोशिया और दो चेन में एक एक डबल क्रोशिया थर्ड राउंड हमने यहां तक कम्प्लीट कर लिया है अब इसको जोइंट कर देंगे इस तरह से और यह देखिए हर एक राउंड बनाने के बाद आप इसको फैला कर देख लेजिए कि जोल वगयरा कुछ नहीं है अब यहां से हम देखिए एक एक चेन पहले थी दो तीन तीन चेन बना लिए और इसी के साथ एक डबल क्रोसिया बनाएंगे ये इसका फोर्थ राउंड है थर्ड हमने आपर कंप्लेट किया है अब फोर्थ राउंड बनाएंगे दो हमने डबल क्रोसिया बना लिए एक साथ अब देखे इस चेन में एक डबल क्रोसिया फिर नेक्स्ट में एक डबल क्रोसिया दो चेन में दो डबल क्रोशिया हो गए तीन चेन में तीन डबल क्रोशिया और चार में चार डबल क्रोशिया अब जो फिप्त वाली चेन है इसमें हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे एक और ये दो फिर देखें चार चेन में चार डबल क्रोशिया एक दो टीन चार और जो फिप्त वाली चेन है इसमें हम बनाएंगे दो डबल क्रोसिया एक साथ एक और ये दो एवरी फिप्त चेन में हमें दो डबल क्रोसिया बनाने हैं बाकि समें एक एक दो टीन चार और ये 5 तो देखे इसका यहां से 1, 2, 3, 4 4th round है complete कर लिए इस देखे 4th round हमने यह तक complete कर लिया है अब इसमें color change करेंगे 5th round के लिए तो देखे यहां से हम यह hook डालेंगे और blue color से इसको joint कर देंगे इस तरह से एक chain बना देंगे और यह धागा इसका हम कट कर देंगे पिंक वाला थोड़ा सा एक्स्ट्रा रखके तो देखें यहां से इसका फिफ्ट राउंड बना लेते हैं यह दोनों धागे हम साथ लेंगे एक चेन हमने बना ली अब हर एक चेन में एक-एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे यह देखें अब यह देखिए पूरा राउंड हमने कमप्लीट कर लिया है हर एक चेन में सिंगल क्रोशिया बनाते अब देखें यहाँ पर एक-गत reg doch लेते बनाएंगे और सेम जगे हम दबल क्रोशिया बनाएंगे एक दबल क्रोशिया 2 क्रोसी shopping इसमारे और यह 3 क्रोस यह देखिए एक एतरे की चेन हो गई तीन ऊगए डपल ग्रोसे टोटल चार हो गए अब यहां पर हम चाहये बनाएंगे एक दो तीन चार पाट चेन बनाएंगे और तो देखिए जो स्टार्टिंग वाली चेन है इसकी लास्ट चेन में इसको हम स्लिप इस्टिच से देखिए जोइंट करतेंगे यह देखिए अब इसके उपर हमें बनाना है सिंगल क्रोशिया एक चेन बनाई तो देखिए यहाँ पर इसके उपर सिंगल क्रोशिया बनाना है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे हमने यहाँ पर सिंगल क्रोशिया बना दिये अब इस तरह से धागा लेंगे एक, दो, दो चेन छोड़कर जो थर्ड वाली चेन है इस भी बनाएंगे चार डबल क्रोशिया एक, दो, तीन, चार देखिए चार डबल क्रोशिया हो गए अब फिर से यहाँ पर हम पांच चेन बना लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, अब देखिए जो फर्स्ट वाला डबल क्रोशिया इसके उपर से हम इसको slip stitch से joint कर देंगे एक chain बनाने अब यहाँ पर इसके उपर बनाएंगे single crochet एक इस तरह से single crochet बनाने हैं एक बनाया दो तीन चार पाँच और यह छे फिर से इस तरह से धागा लेंगे एक दो दो chain छोड़ देंगे थर्ड वाली chain में फिर से हम 4 double crochet बना लेंगे एक दो तीन चार फिर से चार chain लेंगे यहाँ पर इसको joint कर देंगे और इसके उपर हम 6 single crochet बना लेंगे यह देखे इस तरह से बनाते हैं पूरा round complete करेंगे यह देखे round हमने complete कर लिया है लास्ट वाला design यहाँ पर बना दिया हम इसको joint कर देंगे यह देखे जो starting की थिर की chain थी यहाँ पर इस तरह से hook डालेंगे यहाँ से एक loop निकालेंगे और एक chain बना कर यह धागा हम cut कर देंगे थोड़ा सा extra ही धागा रखे इस तरह से इसको cut कर देते हैं और देखे back side में यहाँ पर इस धागे को लाकर हम set कर देंगे इस तरह से एक दो note लगा कर back side में फिर से इसको जो extra बचेगा cut कर देंगे अगर note अच्छे से नहीं लगाएंगे तो खुल जाता है और सारी मेहनत आपके बेकार हो जाएगी तो धागा हमेशा थोड़ा सा extra ही कट करें जो अच्छे से note लगाने के काम आ जाएग यह देखे अब इसको कट कर देते हैं यह देखिए हम चोली की आउट्लाइन बना लेते हैं यहां से हम धागा लगाएंगे देखिए इस तरह से धागा लेंगे उसको हम ऐसे एक बार राउंड करेंगे क्रोशिया को और यहां पर देखिए एक दो दो चेन बना लेंगे अब धागा ऐसे लेंगे और सेम जगे हम बनाएंगे डबल करोशिया फिर ऐसे धागा लेंगे और जो यह चेन है हर एक चेन पर हम दो दो हाप डबल करोशिया बनाएंगे यह देखिए एक हाप डबल क्रोसिया फिर धागा लिया यह दूसरा हाप डबल क्रोसिया अब देखिए यहाँ पर एक हाप डबल क्रोसिया और सेम जगे यह दूसरा हाप डबल क्रोसिया आप चाहे तो यहाँ पर सिंगल क्रोसिया भी बना सकते हो तो देखे हर एक जो चेन है उसपर हम बनाएंगे दो-दो हाप डबल क्रोसिया और यह धागा देखे हम दबा लेंगे इस तरह से ताकि यहां पर फीनिसिंग अच्छे से आजाए अब देखे जो एक ओरनर वाली चेन है इस पर हमने दो हाप डबल क्रोसिया बनाए अब दो च और यह दो, इस तरह से, तो देखें, यहाँ पर यह मूड़ जाएगा, अब देखें, बैक वाले पार्ट में बनाएंगे, इस तरह धागा लेंगे, यह वाली चेन च्छोड़ कर, नेक्स चेन में बनाएंगे, दो हाप डबल गरोस या, एक, हर एक chain में नहीं बनाने है देखे इसको छोड़ लेंगे और यहाँ पर hole पर बनाएंगे एक दो इसको छोड़ लेंगे यहाँ पर बनाएंगे एक दो देखे जब हम यहाँ पर आएंगे यह देखें, korner पर तो यहां पर हम दो half doubleคुरुसिया बनाएंगे, फिर दो chain फिर दो half double कुरुसिया जैसे देखें हमने यहां पर बनाया है तो यह इस तरह से फोल्डो जाएगा, side को मुड़ जाएगा तो यह पूरी को बना लेते हैं फिर दिखाएंगे तूर्फ आप्लाइन इसके हमने बनाकर कंप्लीट कर ली है और डोरी भी डाल ली है अब इसके हम मैचिंग कैप बना लेते हैं के बनाने के लिए अपर सबसे पहले हम मेजिकल निंग बना लेंगे इस तरह से दिखिए ऐसे धागा लपेट लिया धिया यहां से और एक लूप यह गमधने निकाल लेंगे ऐसे आ है कि और इसको में ऐसी पकड़ लेना है हलका आज इदिखें कीच लेंगे इसको बाहुत है वह ज्यादा टाइट हम नहीं नहीं की जिलिगे और एक चेन बना देंगे ऐसे तो एक चेन बन गई अब देखि़िए यहाँ पर एक चेन हो गई, दो, तीन, तीन चेन बना ली, अब इसके उपर हमें डबल क्रोशिया बनानी है, तो इतरीकी चेन हो गई, यह भी डबल क्रोशिया में काउंट होगी, दो, तीन, चार, चार, फांच, यहाँ पर हम 15 डबल क्रोशिया बना लें tö, फिर दिकाएं गे, यह देखें यहाँ पर हमने 15 डबल क्रोशिया बना लिए, अब इसको हम देखें दागे को खीच देगे, आधे खीच देया, और यहाँ से इसको जोइन्ट कर लेंगे, इस तरह से, एक चेन बना ली। अब यह धागा मैं इसी के साथ दबाएंगे यह डबल क्रोशिया बनाना है तेखे इस धागे को दबाते हुए कि I एक एक ठीरीक चेन होगए डबल क्रोशिया और काउंट करते हुएं यह आपधे डबल क्रोशिया बना लेंगे तीन चार इस तरह से हम 15 चेन के उपर 15 ही डबल प्रोसिया बनाएंगे अगर कम हो गया तो यहां से टाइट हो जाएगा यह ध्यान लगना है गला है यहां पर हमने और हमस्तिक और कम्प्लीट कर लिए और राउंड को यहहां पर हम देखें फिनिश करेंगे तो टू टू नुसके थर्ड राउंड बनाएंगे एक दो दो चेन बना लिए अब नेक्ट्ट चेन में हम हापडव'll कोशिया बनाएंगे यह देखे हर एक chain में एक एक हाप डबल क्रोशिया बनाना है 15 chain है तो यहाँ पर हम 15 ही हाप डबल क्रोशिया बना लेंगे तो 3rd round complete कर लेते हैं फिर आपको दिखाते हैं अब देखें यहाँ पर हम 4th round बनाएंगे और इसको हम जोइंट करेंगे color change कराते हुए तो देखें blue color ले लेंगे और यहाँ से इसको हम इस तरह से जोइंट कर देंगे इस तरह से और यह धाग हम टाइट खीच देंगे दो चेन बना लेंगे इस तरह से और यह दोनों धागे हमें दबा लेने हैं अब हर एक चेन में एक एक खाप डबल क्रोशिया बनाएंगे यह इसका 4th round है यह देखें यहाँ से हर एक चेन में एक एक खाप डबल क्रोशिया बनाएंगे और यह धागस हम कट कर देंगे अब यहाँ से इसको 4th round को हम कंप्लीट कर लेते हैं फिर आपको हम दिखाते हैं फिर आपकी में तुरी देखे राउंड हमने कंप्लीट कर लिया है अब इसको यहाँ पर जोइंट कर देंगे तरह से गर देखें चाप करड़ेंगें से इंप Ł़ यह रहाट आपको कैसी लगी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें जाद जाद शेयर करें बैल आइकन को प्रेस करना ना भूलें तो फ्रेंड्स मिलते हैं अपनी अगली नए वीडियो में राधे राधे